Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और एक बार फिर से मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर मई महीने का 2023 में। और ये जो करंट अफेयर है ये नेशनल और इंटरनेशनल लेवल का है और इसमें जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने आपको पहले भी बताया है कि मैं डेली करंट अफेयर नहीं लाती हूँ। अगर मुझे लगता है कि कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हो रही हैं तो मैं Weekly डाल देती हूँ करंट अफेयर, और बहुत ज़्यादा करंट अफेयर है और इम्पॉर्टेंट है तो मैं एक दो दिन छोड़ के भी डाल देती हूँ, लेकिन इम्पॉर्टेंट होते हैं और एग्जाम ओरिएंटेड होते हैं, इसे याद रखना है, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत के किस पूर्वोत्तर, ठीक है, पूर्वोत्तर राज्य में जनजातीय समुदाय की मांग के लिए बड़ी मात्रा यानी बड़े पैमाने में दंगा और हिंसा और आक्रोश का माहौल है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर आप करंट अफेयर और अपने न्यूज़पेपर को पढ़ते हैं और न्यूज़ देखते हैं तो आपको पता होगा कि इसका राइट आंसर क्या है, मणिपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मणिपुर पे हम इस पे इस पे अलग से टॉपिक में चर्चा करेंगे और मैं आपको पूरी इसकी कहानी बताऊंगी मणिपुर की कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। फिलहाल मैं आपको बता देती हूँ कि मणिपुर में अगर आप पूरे मणिपुर की बात करेंगे तो दो प्रकार से मणिपुर है, एक पर्वतीय क्षेत्र है, ठीक है, और एक घाटी क्षेत्र, एक वैली क्षेत्र है और एक माउंटेन एरिया है, ठीक है। इन दोनों में देखिए जो पर्वतीय क्षेत्र हैं यहाँ पर कुकी और नागा जनजातियां रहती हैं और जो कम से कम संविधान में 35 जनजातियां ऐसी हैं जो वैधानिक जिनको दर्जा दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा जो वैली है यहाँ पर रहते हैं मैते, ठीक है, इन्हीं के मुद्दा इन्हीं का है, मैते का। तो मैते भी चाहते हैं कि उनको जनजातीय समूह का दर्जा दिया जाए, जबकि जो अन्य जनजातियां हैं ये इसका विरोध कर रही हैं, ठीक है। बेसिकली कुकी और नागा इसका विरोध कर रहे हैं और इसी आधार पर यहाँ पर हिंसा भड़क उठी है और बहुत बड़ी मात्रा में, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मणिपुर से ही रिलेटेड है। भारत सरकार ने मणिपुर की वर्तमान हालत को देखते हुए कानून व्यवस्था अपने हाथ में लेते हुए कौन सा अनुच्छेद लागू किया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, आर्टिकल 355 हो जाएगा। देखिए 355 के अंतर्गत देखा जाता है कि अगर आंतरिक गड़बड़ी हो रही है और बाहरी आक्रमण का कोई खतरा है या कुछ ऐसे हालात हैं किसी राज्य में जो अब राज्य के हाथ से निकल चुके हैं, राज्य उस पर काबू नहीं पा रहे, नहीं पा पा रही है, तो इसके लिए केंद्र सरकार पूरी जो कानून व्यवस्था है अपने हाथ में ले लेती है शांति स्थापित करने के लिए। तो इस अनुच्छेद को याद रखेंगे आप लोग, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशहूर एक्टर व डायरेक्टर मनोबल का निधन मई यानी तीन मई को, ठीक है, तीन मई 2023 को हुआ। वह किस फिल्म इंडस्ट्री से संबंधित थी? तो ऐसे क्वेश्चन भी बहुत बार पूछे जाते हैं, या तो उनका पूछा जाता है कि वो क्या थे, डायरेक्टर और एक्टर भी आपका ऑप्शन आ सकता है, और या तो पूछा जाता है कि किस इंडस्ट्री से थे, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तमिल इंडस्ट्री हो जाएगा। चलिए फोर्थ क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन और वैश्विक रोजगार योजना को मंजूरी दी है? ठीक है, तो ऐसे कारनामे कौन सा राज्य करता है? इसका राइट आंसर है उत्तराखंड। पूरे देश की अगर नज़रों में देखेंगे तो उत्तराखंड बहुत ज़्यादा रोजगार बच्चों को दे रहा है, लेकिन आप और हम सब जानते हैं कि उत्तराखंड की वर्तमान स्थिति क्या है। केवल और केवल जो बैनर लगे हुए हैं वहाँ पर रोजगार दिया जा रहा है, वास्तव में स्थिति आप सबको पता है, ठीक है। तो मैंने याद करने के लिए आपको बता दिया कि वैश्विक रोजगार की जहाँ बात हो रही है तो कौन कर रहा है, उत्तराखंड कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में इंडोनेशिया ने अपनी राजधानी जकार्ता, यानी अभी तक इंडोनेशिया की जो राजधानी है वो कहाँ है, जकार्ता है, और इसके बाद कहाँ स्थानांतरित करने की घोषणा की है। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत बार बनते हैं जब किसी देश के राजधानियां या उनमें कोई परिवर्तन किया जाता है नाम में, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बोर्नियो द्वीप हो जाएगा, ठीक है, इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में भारतीय नौसेना ने सिलिनेक्स नामक नौसैनिक अभ्यास किस देश के साथ किया? तो ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ जाते हैं और राइट आंसर क्या हो जाएगा, श्रीलंका हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में पांचवां आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में हुआ, ठीक है। साथ ही मैं आपको बता दूं, जो आसियान एक संगठन है, क्षेत्रीय संगठन है, और इसकी स्थापना हुई थी 1967 में। इस संगठन को हम अलग से पढ़ेंगे, जैसे हमने नाटो को पढ़ा था अलग से डिटेल में, वैसे ही मैं आपको अंतर्राष्ट्रीय जो संगठन है वो भी पढ़ाऊंगी। तो वैसे ही उनमें आसियान भी है, जो बहुत ही सक्सेस एक ऑर्गेनाइजेशन है, रीजनल ऑर्गेनाइजेशन, तो इसको तो पढ़ना बनता ही हमारा। तो 1967 में इसकी स्थापना हुई और वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी है, 10 है। भारत हालांकि इसका सदस्य देश नहीं है, लेकिन आसियान और आसियान के देशों के साथ भारत व्यापार करता रहता है, ठीक है। तो इसका जो पांचवा शिखर सम्मेलन हुआ वो कहाँ हुआ, कुआलालंपुर की राज, सॉरी मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर, ठीक है। चलिए आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में लिखी पुस्तक Mundaka Upanishad the bridge to immortality पुस्तक किसकी है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डॉक्टर कर्ण सिंह इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका जो विमोचन किया हमारे उपराष्ट्रपति जगदीश धनखड़ ने किया था, ठीक है।
साथ ही मैं आपको बताऊं कि जो डॉक्टर कर्ण सिंह हैं, इनका जो जन्म हुआ एक राजकुमार के रूप में हुआ, लेकिन इन्होंने जो इनका एक एलिट क्लास थी उसको त्याग कर बोला कि मैं एक आम नागरिक रहना चाहता हूँ बनके, तो आम कवि के रूप में ये प्रसिद्ध हुए, ठीक है। चाहे तो ये उसका फ़ायदा उठा सकते थे, पर इन्होंने ऐसा नहीं किया। तो ये पुस्तक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नौवां, प्रोजेक्ट लायन के तहत गुजरात के गिर के बाद किस स्थल को एशियाई शेरों के दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया गया है, ठीक है, किया है। और अगर आप देखेंगे एक क्वेश्चन यहीं से निकल के आ रहा है कि यानी जो एशियाई शेर, शेरों का पहला घर है वो कौन सा हो जाएगा, गिर नेशनल पार्क हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरा कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, वर्धा हो जाएगा, ठीक है। जो वर्धा लाइफ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये प्रोजेक्ट लायन के अंतर्गत शेरों का दूसरा घर हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वकीलों की सुरक्षा के लिए कानून पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है, ठीक है। वकीलों की बात कर रहे हैं और उनकी सुरक्षा के लिए कानून बना दिया गया है और ऐसा राज्य भारत का कौन सा है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। चलिए next important question, King Charles तृतीय की औपचारिक समारोह में भारत की, ठीक है, औपचारिक समारोह यानी जो ताजपोशी हुई, ठीक है, ताजपोशी समारोह में भारत की ओर से किसने प्रतिभाग किया या भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, उपराष्ट्रपति जगदीश धनखड़ ने किया है, ठीक है। क्या राइट आंसर क्या हो जाएगा, जगदीप धनखड़, जो क्या है वर्तमान में हमारे उपराष्ट्रपति हैं, ठीक है। अगर हम बात करेंगे जो किंग्स चार्ल्स तृतीय हैं, इनको इनकी ताजपोशी या इन्हें राजा इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि सितंबर में महारानी एलिजाबेथ का क्या हो गया था, निधन हो गया था। तो औपचारिक रूप से जो फॉर्मेलिटी हो रही है ताजपोशी की वो कब हुई है, 6 मई 2023। ऐसी डेट पूछ ली जाती है कभी कभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनएमआईएस यानी नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन सर्वे 2021-22 की बात हो रही है, ठीक है। इसमें किस राज्य या जो केंद्र शासित प्रदेश है उसमें सबसे अभिनव राज्य का दर्जा दिया गया है। अभिनव का मतलब है यहाँ पे इनोवेशन से मतलब है, ठीक है। यानी किस राज्य ने अपनी हर चीज में एक नवाचार को अपनाया है, अपने हर एक चीज में नयापन लाया है, ठीक है, तो वो राज्य कौन सा है, कर्नाटक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड एथलेटिक्स दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 7 मई को हो जाएगा। और खेलों के प्रति सबका रुझान और स्वस्थ रहने के लिए वर्ल्ड एथलेटिक डे मनाया जाता है और 1996 से ये प्रारंभ किया गया मनाना, ठीक है, 7 मई विश्व एथलेटिक्स दिवस।
चलिए चौदहवां क्वेश्चन है, निसार क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पृथ्वी की सतह के अवलोकन के लिए विकसित उपग्रह है, ठीक है। यहीं पे आप लिख लीजिए कि जो निसार है इसका जो इसको विकसित किया गया इस उपग्रह को, वो नासा और इसरो के द्वारा किया गया है, ठीक है। किसके द्वारा? नासा और इसरो के द्वारा, इसरो के द्वारा। साथ ही मैं आपको बताऊं कि जो इसका प्रयोग किया जाएगा वो जैसे जोशीमठ की घटनाएं हैं, ठीक है, इसको भी वो पहले ही बता देगा अगर ऐसी कोई घटनाएं होती हैं तो। साथ ही सीमा में अगर कोई हलचल होती है तो इसकी चेतावनी और इसकी जानकारी भी सटीक देगा ये उपग्रह निसार, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और जो इतना संवेदनशील जैसे जोशीमठ है वैसे कई स्थान हैं उत्तराखंड और भारत में, तो ऐसी चीज़ों के लिए ये उपग्रह जो है वो बहुत फायदेमंद होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व में सर्वाधिक लिथियम का उत्पादन किस देश में होता है? दो चीजें याद रखिएगा कि उत्पादन और भंडारण दो अलग-अलग चीजें होती हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा उत्पादन के आधार पर, और भंडारण की बात की जाएगी तो चिली इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। साथ ही मैं आपको बताऊं कि अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में, ठीक है, जम्मू कश्मीर में लगभग 5.9 मिलियन टन जो है वो लिथियम का भंडार मिला है, ठीक है। और आप मुझे अभी कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आज और कल की घटना है कि कहाँ पर इससे भी ज़्यादा लिथियम मिला है भारत में, ठीक है, तो बताएंगे ज़रूर कमेंट बॉक्स में। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म के रूप में किस प्लेटफॉर्म का नाम Guinness book of world record में दर्ज किया गया है? क्वेश्चन मैंने पहले भी डिस्कस किया है, लेकिन इसका जो रेलवे स्टेशन है वो आज हम डिस्कस करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिद्धिरुद्धा स्वामीजी रेलवे स्टेशन, जो कहाँ पर है? कर्नाटक में, ठीक है, कर्नाटक के हुबली में है। और इसका जो है उद्घाटन किया गया था और इसकी जो लंबाई है लगभग कितनी है? 1507 मीटर है। चलिए सत्रहवां क्वेश्चन है, कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी की संसद सदस्यता 24 मार्च 2023 को रद्द कर दी गई, वह कहाँ से लोकसभा सदस्य थे? ठीक है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर कोई कर मतलब ऐसे क्वेश्चन बनाए तो, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वायनाड हो जाएगा, ठीक है। क्या बेसिकली बच्चे क्या कर देते हैं, अमेठी से कर देते हैं, लेकिन इस बार वो कहाँ से जीते थे? वायनाड से जीते थे, ठीक है। तो आप लोग सुन रहे हैं वीडियो को या नहीं, कमेंट करके जरूर बताएंगे कि वायनाड जो विधान सॉरी लोकसभा सीट है वो किस राज्य में, ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, समलैंगिक विवाह को मान्यता देने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? बात हो रही है एशियन कंट्री की, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ताइवान हो जाएगा। 2019 में जो समलैंगिक विवाह है इसको मान्यता दी है, कानूनी मान्यता ताइवान ने। ठीक है, इसके अलावा सबसे पहले विश्व में नीदरलैंड ने मान्यता दी है समलैंगिक विवाह को, लेकिन हाल ही में जो भारत का सुप्रीम कोर्ट है इसमें जो याचिका गई थी उस पर जब, जो याचिका दायर की गई थी और उसका जब जांच चल रही थी तो केंद्र सरकार ने अपना तर्क दिया है और कहा है कि जो समलैंगिक जो विवाह है वो सामाजिक मूल्यों को, मूल्यों के लिए खतरा है। ठीक है, तो भारत में इसका काफ़ी विरोध है और आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि ये सही है ये गलत है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीबीसी का sports women of the year पुरस्कार, ठीक है, और कब के लिए? 2023 किसे प्रदान किया गया? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मीराबाई चानू को दिया गया। ठीक है, और किससे संबंधित है? वेट लिफ्टिंग से संबंधित हैं। ठीक है, साथ ही कई बार आपको बीबीसी का फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है और आप रेडियो और अब तो यूट्यूब वगैरह में भी इससे न्यूज़ सुनते होंगे। तो बीबीसी क्या है? ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन है। ठीक है, और इसकी स्थापना कब हुई थी? 18 अक्टूबर 1922 को। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ, यूनिसेफ ने किस भारतीय फिल्म कलाकार को यूनिसेफ का ब्रांड एम्बेसडर, देखिए यूनिसेफ का जो ब्रांड एम्बेसडर है ये कौन सा क्षेत्र होगा? बाल अधिकारों का ब्रांड एम्बेसडर। ठीक है, देख लीजिए इसे, किसका ब्रांड एम्बेसडर, यूनिसेफ का जो बाल अधिकारों का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है वो किसे बनाया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आयुष्मान खुराना हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है और होमवर्क है ये और बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। क्वेश्चन है, फीफा वर्ल्ड कप 2026 का आयोजन कहाँ होगा? तो आप लोग मुझे बताएंगे। और जो पिछला जो हुआ है अभी फीफा वर्ल्ड कप वो किसने जीता है, क्या-क्या उसके इम्पोर्टेंट रहे हैं चीज़ें, वो हमने पहले जो करंट अफेयर पढ़े हैं उसमें देख लिए हैं। बहुत सारे बच्चे जैसे बोल रहे हैं कि पुराने जो करंट अफेयर के वीडियोस हैं वो भी बना दीजिए, लेकिन आप प्लेलिस्ट में जाके नहीं देख रहे हैं। हमने बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनाए हुए हैं ऑलरेडी। ठीक है, अगर आप यूट्यूब में कहीं भी जाके देखेंगे ना तो आजकल भी जिसे सब डाल रहे हैं वो मैं बहुत पहले से बना के आ चुकी हूँ। ठीक है, तो आप एक बार प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखिएगा। डायरेक्ट मैगजीन से मैंने बनाए हैं और बहुत अच्छा कलेक्शन है, एग्जाम ओरिएंटेड है, मेन बात ये। ठीक है, और जो भी मैं क्वेश्चन लाती हूँ एग्जाम ओरिएंटेड होते हैं। बाकी कभी अगर इन केस मैं Weekly कभी क्लास नहीं डाल पाती हूँ तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ, लेकिन मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं कंटिन्यूसली आपको प्रोवाइड करवाऊँ।